नमस्कार दोस्तों, मैं robin आप सभी को एक बार फिर से अपने session में जहां पर हम one word substitution की इस सीरीज़ को कवर कर रहे थे, इसमें welcome करता हूं। तो देखिए, पिछले पार्ट में मैंने आपसे सिक्स ट्वेंटी फाइव तक के one word substitution का डिस्कशन किया था, ठीक है। और मैंने आपको बताया था कि आपको अपने स्कोर शेयर करने हैं, काफ़ी कम लोगों ने किए, बट एनीवेज इस वीडियो में भी आपके लगभग 25 one word substitution को मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। आप कोशिश कीजिएगा कि आउट ऑफ 25 में अपने मार्क्स ज़रूर शेयर करें, सो that कि इन the end ना आपको भी ये रियलाइज़ हो कि बाकी के लोगों से आप कहीं ना कहीं कितना पीछे चल रहे हैं। ये सभी चीज़ें और कुछ नहीं, आपको बस रियलाइजेशन कराती हैं कि आपकी तैयारी को आपको किस तरीके का और पुश देना है, ठीक है। तो रेफरेंस हम आपके पी वाई क्यूज़ जो भी अभी तक के SSC के अलग अलग exams में पूछे गए हैं one word substitution से रिलेटेड, उन्हीं से करेंगे। This part will be presented by me, my name is Robin. तो चलिए हम अपनी इस वीडियो को शुरू करेंगे। तो देखिए, पहला स्टेटमेंट आपको दिया गया है something that is difficult to understand, यानी कि अगर कोई चीज़ आपके लिए समझ से परे हो, यानी कि आप समझ नहीं पा रहे हो, समझ से बाहर हो, तो उसको लेकर देखिए यहाँ पर एक वर्ड दिया गया है इनकॉम्प्रिहेंसिबल। इनकॉम्प्रिहेंसिबल का मतलब समथिंग which is impossible और which is really hard to understand, यानी कि which is something जो कि आपकी समझ से बाहर हो, उसको हम बोलते हैं इनकॉम्प्रिहेंसिबल। उसके बाद देखिए आपको यहाँ पर एक वर्ड दिया गया है इनकॉन्क्लूसिव। इनकॉन्क्लूसिव का अर्थ होता है जो एक ऐसी चीज़ जो कि अनिर्णायक जगह पर आपको खड़ा कर दे, जो अधूरा कोई चीज़ आपके पास हो, यानी कि आप पूरा कंक्लूड ना कर पाएँ, तो अधूरी जानकारी या फिर आपको एक ऐसी अनिर्णायक स्थिति में खड़ा कर देना, उस परिस्थिति को लेकर और उस बात को लेकर जो हम one word यूज़ करेंगे वो करेंगे इनकॉन्क्लूसिव, ठीक है। Something which is not leading to a definite decision. उसके बाद देखिए आपको एक वर्ड दिया गया है इन कन कंसीवेबल। इनकंसीवेबल का अर्थ होता है जब कोई चीज़ आपकी you know कल्पनातीत के हम चीज़ के तहत लेके, यानी कि हम किसी चीज़ को बिलीव के रूप में यहाँ पर ले रहे हैं, something which is impossible to imagine और बिलीव, तो उसको हम बोल देंगे इनकंसीवेबल। ओके, तो ये आपका यहाँ पर पहला स्टेटमेंट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, that which is arranged by conferring और डिस्कसिंग। तो देखिए अगर आ, मैं आपसे ये कहूँ कि जैसे कि आप किसी मीटिंग के बारे में बात करें जहाँ पर आपको डिस्कशन के लिए बुलाया जाए, यानी कि संवाद के लिए बुलाया जाए, तो देखिए एक वर्ड आपने बार बार अपने कॉलेज, अपने स्कूलिंग में हर जगह देखा होगा, सेमिनार। सेमिनार क्या होता है? सेमिनार वही होता है जिसे अरेंज किया जाता है जहाँ पर आप डिस्कशन कर पाएँ, ठीक है। तो इस डिस्कशन की, इस मीटिंग को आप सेमिनार बोलते हैं, तो ऑप्शन नंबर दो आपका यहाँ पर करेक्ट होगा। उसके बाद बाकी देखिए ऑप्शन क्या क्या दिए गए हैं आपको। मीटिंग, मीटिंग के बारे में आपको पता होगा, इसे हम सभा का नाम दे देते हैं, यानी कि एक ऐसा occasion when people come together to discuss something और decide something, then that word will be known as the meeting. उसके बाद देखिए अगला जो शब्द है वो है आपके पास डिबेट।
डिबेट क्या होता है? डिबेट होता है एक आर्ग्यूमेंट या फिर एक ऐसा डिस्कशन जहाँ पर आप अपने डिफरेंट ओपिनियंस को आगे रखते हैं। When you are doing some वाद विवाद, तो जहाँ पर आप किसी चीज़ पर अलग अलग डिफरेंट ओपिनियंस के आधार पर अपनी बातों को आगे रखें, देन उस चीज़ को हम क्या बोल देंगे, आपका डिबेट बोल देंगे। नेगोशिएशन सभी को पता होगा, ये आपका समझौता होता है, या फिर मैं आपसे कहूँ कि एक फॉर्मल डिस्कशन लोगों के बीच में जहाँ पर किसी एग्रीमेंट की तरफ हम जाने की कोशिश करते हैं, तो इसको हम बोलते हैं नेगोशिएशन। नेक्स्ट है आपका अ मॉर्नफुल पोएम और अ सॉन्ग। तो देखिए हिंदी में बोलूँ शोक गीत। शोक गीत यानी कि अगर किसी की डेथ के बाद या फिर किसी के किसी भी you know अपनी सैडनेस को एक्सप्रेशन करने का एक पोएम या फिर एक गीत, इसको हम बोलेंगे आपका शोक गीत। तो शोक गीत का जो आपका इंग्लिश में मीनिंग देता है वो देता है आपका एलिजी। इसकी स्पेलिंग याद दे देंगे, इसमें कभी ए और ई को कन्फ्यूजन करके आपको स्पेलिंग करेक्शन में भी पूछ लिया जाता है। तो एलिजी यानी कि एक पोएम और a song which is used as the expression of sadness, जहाँ पर स्पेशली हम किसी की डेथ को लेकर बात करते हैं। उसके बाद कॉमेडी के बारे में तो आपको पता ही होगा। उसके बाद ओड, देखिए यहाँ पर एक वर्ड आपको दिया गया है, ओड भी अपने आप में एक गीत होता है, लेकिन ये क्या करती है, किसी स्पेशल इवेंट को सेलिब्रेट करने के लिए ये एक पोएम लिखी जाती है, जहाँ पर कोई आदमी इसको बताता है किसी दूसरे व्यक्ति को, तो इसको हम नाम दे देते हैं ओड का। ट्रेजेडी के बारे में भी आपको पता होगा। तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट वर्ड जो थे वो आपका एलिजी और ओड थे। नेक्स्ट है, आगे बढ़ेंगे, आगे है आपका अगला statement, which can easily be curved without breaking. तो देखिए अगर कोई चीज़ है, अगर मान लीजिए कि ये आपके पास एक छड़ी है और आप इस छड़ी को इस तरीके का कर्व दे दें विदाउट ब्रेकिंग इट, यानी कि टूटे ना, तो इस चीज़ को लेकर अगर मैं आपसे बात करूं one word substitution की, तो यहाँ पर आप एक वर्ड यूज़ करेंगे flexible. Something which is flexible, तो तभी वो एक फॉर्म से लेकर अपने दूसरे फॉर्म में आ पाएगी विदाउट बीइंग ब्रोकन। तो यहाँ पर जो आपका करेक्ट ऑप्शन होगा वो क्या होगा, फ्लेक्सिबल होगा। नेक्स्ट है आपका the branch of medical science which deals with the problems of the old. तो देखिए मेडिकल साइंस की एक ऐसी शाखा जहाँ पर द ओल्ड यानी कि वृद्धों को रिलेटेड प्रॉब्लम को डील किया जाता है। तो देखिए अगर आपने uh, एक बुक पढ़ी हो जहाँ पर नॉर्मन लुइस की वो बुक है, वहाँ पर आपने देखा होगा कि ओरिजिन ऑफ द वर्ड से रिलेटेड आपको अलग अलग शब्द दिए जाते हैं। तो जो ओल्ड से आपको एक ओरिजिन वर्ड मिलता है ना, वो मिलता है गैरियाट्रिक। तो यहाँ पर एक वर्ड दिया गया है आपको गैरियाट्रिक्स। गैरियाट्रिक्स एक्चुअली में वो चिकित्सा की बात करता है या फिर एक मेडिकल साइंस की वो शाखा की बात करता है जहाँ पर वृद्ध लोगों की या फिर उनसे रिलेटेड डिजीज़ की वहाँ पर देखभाल करी जाती है। तो गेरियाट्रिक्स क्या हो जाएगा? The branch of medical science which is concern with the disease and care of old people. ठीक है, तो वृद्ध लोगों की चिकित्सा यानी कि गेरियाट्रिक्स यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन होगा। उसके बाद देखिए आपको पहला जो ऑप्शन दिया गया है वो दिया गया है ऑन्कोलॉजी। ऑन्कोलॉजी होता है जैसे ट्यूमर होते हैं, ठीक है, कर्क आप किसी के व्यक्ति के अंदर ट्यूमर्स आते हैं तो उन ट्यूमर्स को ट्रीट करने के लिए जो स्टडी होती है उसको बोला जाता है ऑन्कोलॉजी। उसके बाद आपको यहाँ पर एक वर्ड दिया गया है ऑब्स्टेट्रिक्स। ऑब्स्टेट्रिक्स होता है कहीं ना कहीं जो बच्चे का पैदा होने वाला टाइम का कंसर्न है उससे रिलेटेड साइंस या फिर उससे रिलेटेड विज्ञान, उसको हम ऑब्स्टेट्रिक्स बोलते हैं। उसके बाद अगला जो शब्द है वो दिया गया है आपको पेडियाट्रिक्स। पेडियाट्रिक्स होता है बाल चिकित्सा, यानी कि एक ब्रांच ऑफ मेडिकल साइंस जो कि कंसर्न होती है कि बच्चों के डिजीज़ को हम कैसे दूर करें। ठीक है, तो उसे हम बोल देंगे पेडियाट्रिक्स। नेक्स्ट है a child secretly changed for another in infancy. तो देखिए आपने पुरानी हिंदी मूवी में देखा होगा जहाँ पर आ, बच्चे छोटे टाइम पर किसी वजह से एक्सचेंज हो जाते थे, फिर बड़े होते थे, फिर उन्हें पता चलता था कि अरे ये तो मेरे रियल मम्मी पापा हैं नहीं, फिर अपने रियल मम्मी पापा को ढूंढते थे। ठीक है, तो मैं यहाँ पर उसी बच्चे की बात कर रहा हूँ, वो बच्चा जो इन्फेंसी यानी कि पैदा होने वाले टाइम पर बदल गया हो, यानी कि किसी दूसरे के साथ एक्सचेंज हो गया हो, या तो वो गलती से हुआ हो या किसी भी किसी भी रीज़न से हुआ हो। तो इसको लेकर जो करेक्ट One word आप यूज़ करते हैं ना वो करते हैं चेंजलिंग। चेंजलिंग यानी कि बदला हुआ बच्चा। A child who is believed to have been secretly left in the exchange for another. मतलब देखा होता होगा ना आपने पुरानी मूवी में, वो कोई दाई माँ टाइप की होती थी, वो बच्चा बदल देती थी। ठीक है, तो इसको लेकर जो आप One word यूज़ करेंगे ना वो करेंगे चेंजलिंग। उसके बाद आपको यहाँ पर देखिए एक वर्ड दिया गया है टेडलर। टेडलर का अर्थ होता है ये एक मतलब फिश से रिलेटेड आप इसको ले सकते हैं कि मछली का एक छोटा बच्चा, अ वेरी स्मॉल फिश, इसे हम बोलते हैं टिडलर। उसके बाद एक वर्ड आपको यहाँ पर दिया गया है टाइक। तो देखिए टाइक क्या होता है, एक छोटा बच्चा जिसका जो व्यवहार होता है ना वो बहुत ही बुरा होता है, यानी कि बुरे व्यवहार वाला छोटा बच्चा। आप जाते होंगे किसी मेहमान के यहाँ पर या फिर आपके घर में ही कोई छोटा शरारती बच्चा होगा जिसका व्यवहार ना सही नहीं होगा, वो हमेशा ऊटपटांग हरकतें करता होगा, तो उसको हम One word यूज़ कर लेते हैं उसके लिए टाइक। नेक्स्ट है आपको दिया गया है a garland of flowers. A garland of flowers यानी कि आप ये मान लीजिए कि फूलों का हार। फूलों के हार के लिए जो आपको यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन यूज़ करना है, पहले तो आप अपना भी आंसर करते रहिए, ठीक है, वेट मत करिए कि मैं आपको यहाँ पर करेक्ट आंसर बताऊँगा। तो यहाँ पर जो करेक्ट ऑप्शन यूज़ होगा ना वो होगा आपका रैथ। ठीक है, अच्छा मैं एक और चीज़ बताना चाहता हूँ, ये जो मैं आपके साथ यहाँ पर Kiran Publication के One word substitution डिस्कस कर रहा हूँ ना, अभी तो मेरे ख्याल से मैंने आपका ये सिक्स सिक्स हंड्रेड से शुरू किया है, तो कंप्लीट यानी कि Kiran Publication के अंदर दिए गए सभी one word substitution को आप ई डी यू ट्वेंटी फोर करके यूट्यूब चैनल है, इस पर जाकर कंप्लीट प्लेलिस्ट को देख सकते हैं। ठीक है, तो इस प्लेलिस्ट को आप सर्च कर लीजिए, इस चैनल को आप सर्च कर लीजिए और वहाँ पर जाकर आप इस कंप्लीट सीरीज़ को देख पाएंगे। मैंने रैथ की बात करी थी, रैथ यानी कि फूलों का हार, जो कि मैंने यहाँ पर आपसे पूछा था स्टेटमेंट में भी। उसके बाद देखिए यहाँ पर आपको एक वर्ड दिया गया है विरागो। विरागो क्या होता है? विरागो आप ऐसे मान लीजिए कि जैसे चंडी का रूप होता है ना, यानी कि एक बहुत ही ज़्यादा डोमिनियरिंग या फिर वायलेंट बैड टेम्पर्ड वुमेन, ठीक है, उसको हम विरागो बोलते हैं। उसके बाद देखिए आपको एक यहाँ पर वर्ड दिया गया है रैबल। रैबल होता है किसी का मतलब किसी भीड़ को हम यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहे हैं, भीड़ भाड़, ठीक है, कोई भीड़ भाड़ वाली जगह, तो भीड़ के लिए, या फिर आप ऐसे बोल दें कि कोई डिसऑर्डरली क्राउड या फिर कोई मॉब, इसको हम रैबल भी बोलते हैं। बुकेट के बारे में देखिए आपको पता ही होगा, जिसको आप अपने फ्रेंड्स को या अपनी गर्लफ्रेंड को या बॉयफ्रेंड को या अपने किसी मित्र को गिफ्ट में देते हैं, फूलों के एक दस्ते को। नेक्स्ट आपको दिया गया है that which is morally dangerous. तो देखिए कोई ऐसी चीज़ जो कि इस तरीके की हो कि वहाँ पर आप ये मान लें कि वो बहुत ज़्यादा इन्फेक्शियस है, यानी कि वो बहुत ज़्यादा रोग प्रसारक है, तो अगर कोई चीज़ मोरली डेंजरस है तो वहाँ पर आप एक वर्ड यूज़ कर पाएंगे पेस्टिफेरस। मोरली कहने का मतलब ये है कि ये कहीं ना कहीं आपके मोरल मतलब मोरल स्ट्रक्चर को थोड़ा सा बेकार कर देगी, तो रोग हम इसे रिलेट कर सकते हैं, डिजीज़ या इन्फेक्शन से हम इसे रिलेट कर सकते हैं, तो पेस्टिफेरस आपका यहाँ पर आंसर हो जाएगा। उसके बाद एक देखिए वर्ड आपको यहाँ पर दिया गया है कैडावरस। कैडावरस का अर्थ होता है जैसे कोई चीज़ जो कि बहुत ज़्यादा पतली हो जाए, यानी कि शव जैसा, आप उसको कंकाल मतलब ऐसे बोल लें कि भाई ये तो मरने की हालत में है, ठीक है, उसको हम कैडावरस बोलेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पर आपको एक शब्द दिया गया है डिफॉल्केशन। डिफॉल्केशन का अर्थ होता है जब आप फंड वगैरह का गबन करते हैं ना, मतलब ऊपर हेरा फेरी करते हैं, तो उसको हम बोलते हैं डिफेल्केशन। उसके बाद एक वर्ड आपको यहाँ पर दिया गया है साइनक्योर। साइनक्योर का अर्थ होता है एक ऐसी जॉब जहाँ पर एकदम आराम हो, कोई ज़्यादा काम वाम करना ना पड़े, यानी कि आराम की नौकरी। अगर आराम की नौकरी की बात करेंगे तो वहाँ पर जो one word आप यूज़ करेंगे वो करेंगे साइनक्योर। नेक्स्ट है a land fit for growing crops. तो देखिए अगर मैं आपसे कहूँ कि एक ऐसी ज़मीन जो कि कृषि योग्य हो, तो उसको लेकर आप कौन सा one word यूज़ करेंगे? अपना आंसर जो है अपने दिमाग में सोच लीजिए और अपने स्कोर लास्ट में शेयर करना ना भूलिएगा। तो देखिए एक वर्ड आपको यहाँ पर दिया गया है अरेबल। एरेबल क्या होता है? ये उस ज़मीन की बात करता है जहाँ पर कृषि करी जा सकती है, यानी कि एक ऐसा लैंड जो कि फिट है खेती बाड़ी के लिए, तो उसको लेकर जो हम one word यूज़ करेंगे वो करेंगे अरेबल।
उसके बाद देखिए यहाँ पर एक वर्ड दिया गया है आपको स्टेरिलाइज्ड। स्टेरिलाइज्ड का अर्थ होता है जब आप बैक्टीरिया वगैरह को मारने के लिए कुछ चीज़ यूज़ करते हैं ना, या फिर किसी चीज़ को बनाते हैं बैक्टीरिया रहित यानी कि जीवाणु रहित, तो उसको आप बोल देंगे स्टेरिलाइज्ड। स्प्राउट का अर्थ क्या होता है? स्प्राउट का अर्थ होता है जो प्लांट का एक नया पार्ट निकलता है ना, उसको हम हिंदी में कोपल भी बोलते हैं। New part growing on a plant, उसको हम स्प्राउट बोलते हैं। नेक्स्ट दिया गया है आपको वनरेबल, ये आप सभी को पता होगा, ठीक है। लोग या फिर ऐसी चीज़ें जो कि डिज़र्व करते हैं रेस्पेक्ट बाई वर्च्यू ऑफ उनकी एज के अनुसार, उनकी डिग्निटी के अनुसार, उनके कैरेक्टर के अनुसार, या फिर उनकी जो पद है उसके अनुसार। तो वनरेबल का अर्थ हो जाएगा आपका किसी का आदरणीय होना, किसी का आदरणीय होना यानी कि वो क्या है, वनरेबल है। नेक्स्ट है फाइंड। देखिए एक वर्ड के तौर पे आपको यहाँ पर दिया गया है, तो पहले तो आपको इसी का अर्थ पता होना चाहिए। तो फाइंड का देखिए एक्चुअली में अर्थ होता है किसी का छल, जैसे कि मैं छल की बात करूँ, छल हो गया या कपट हो गया, तो इसको लेकर एक One word हम यूज़ करते हैं यहाँ पर, प्रिटेंडेड अटैक। प्रिटेंडिंग अटैक कहीं ना कहीं आपको फाइंड से रिलेट कराती है, जहाँ पर आप ये कह सकें कि a body movement that is intended to divert another's attention often by being deliberately left incomplete. तो किसी को अगर आप अपने मूवमेंट या फिर अपने बॉडी के इस तरीके से बर्ताव करें ताकि जो सामने वाला है आप उसको भ्रम कर पाएँ, उसको अपनी रियलिटी ना बता पाएँ, तो कुल मिलाकर आप इसके साथ कपट या छली कर रहे हैं। तो उसको लेकर आपको यहाँ पर ये जो वर्ड दिया गया है ना प्रिटेंडेड अटैक, ये यूज़ करना है। ये ईडीएम भी आप इसे मान सकते हैं अपने आप में, जिसका अर्थ क्या होता है, किसी के साथ छल कपट करना। अगला है guided by one's sense of duty. तो देखिए अगर मैं किसी के विवेक से काम लेने की बात करूँ या कि भाई वो व्यक्ति बहुत ज़्यादा विवेकशील है, धर्मशील है, ठीक है, तो उसको लेकर जो आप One word यूज़ करेंगे ना वो करेंगे कंसाइंशियस, यानी कि you are wishing to do one's work और ड्यूटी वेल एंड थॉरली, यानी कि आप अपनी ड्यूटी को बहुत ही सेंस से, बहुत ही तमीज़ से, बहुत ही अच्छे से करना चाहते हैं, अपने विवेक से करना चाहते हैं, तो One word आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं कंसाइंशियस। उसके बाद देखिए आपको एक वर्ड दिया गया है यहाँ पर गैगल। गैगल क्या होता है? गैगल आप ऐसे मान लीजिए कि बत्तखों का एक छोटा सा समूह, ठीक है, ये आपको याद रखना है, ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में उतना ज़्यादा अभी तक पूछा नहीं गया है लेकिन पूछा जा सकता है। तो गैगल का अर्थ आपका क्या हो जाएगा, बत्तखों का समूह। उसके बाद नेक्स्ट जो One word दिया गया है वो दिया गया है आपको एमनीशिया। एमनीशिया के बारे में आपने बार बार सुना ही होगा। आयरन की कमी से होने वाली बीमारी आपसे जीएस के एग्जाम के पेपर में ये सवाल पूछ लिया जाता है। तो वो क्या होता है एमनीशिया, वो एक भूलने की बीमारी होती है जहाँ पर आपको पार्शियल या फिर टोटल लॉस हो जाता है किसी चीज़ को याद रखने का अपनी मेमोरी से रिलेटेड, तो वो आपका एमनीशिया हो जाएगा। नेक्स्ट है आपको दिया गया सरकमवेंट। सरकमवेंट का अर्थ होता है किसी से झूठ बोलना, ठीक है, यानी कि अगर आप एक ऐसा रास्ता अपना लें कि आप किसी को अवॉइड कर पाएँ या फिर आप क्लेवरली किसी के साथ निकल जाएं बच के, तो आप कहीं ना कहीं उसको सरकमवेंट कर रहे हैं, मतलब उस व्यक्ति को नाकाम बना रहे हैं कि वो आपको पकड़ पाए, ठीक है। तो उसको लेकर जो आप One word यूज़ करेंगे ना, वो करेंगे सरकमवेंट। नेक्स्ट है art of making with metals. तो देखिए अगर मैं आपसे बोलूँ धातु विज्ञान, तो वो एक कहीं ना कहीं साइंटिफिक स्टडी होती है जहाँ पर मेटल और उनके किस तरीके के यूज़ हो सकते हैं, हम उनकी वहाँ पर स्टडी करते हैं। तो देखिए जो वर्ड आपको यहाँ पर दिया गया है मेटलर्जी, इस मेटलर्जी का ही अर्थ होता है जहाँ पर मैं रिलेट करता हूँ art of working with metal, यानी कि धातु विज्ञान से, ठीक है। उसके बाद देखिए एक वर्ड आपको यहाँ पर दिया गया है मीटीरॉइड। मीटीरॉइड क्या होता है? ये आपका उल्कापिंड होता है, टूटता हुआ तारा जिसे हम बोलते हैं, इसके बारे में आप सभी ने पढ़ा भी होगा। उसके बाद एक वर्ड आपको यहाँ पर दिया गया है मेटाफिजिक्स। मेटाफिजिक्स का अर्थ होता है अध्यात्म विज्ञान, आप इसे हिंदी में बोल सकते हैं, यानी कि द ब्रांच ऑफ फिलोसफी जो कि डील करती है किससे, नेचर ऑफ एग्जिस्टेंस से, ट्रुथ से, नॉलेज से, इसको हम बोलते हैं मेटाफिजिक्स। उसके बाद एक वर्ड आपको यहाँ पर दिया गया है मेटलॉइड। मेटलॉइड होती है उपधातु, यानी कि एक ऐसा केमिकल एलिमेंट जो कि प्रॉपर्टी रखता है दोनों की, कौन दोनों की, मेटल की भी और बाकी के सॉलिड सब्सटेंसेस की भी, ठीक है। तो उसको हम क्या बोल देते हैं, मेटलॉइड बोल देते हैं। नेक्स्ट है शेमलेसली रूड। तो देखिए एक ऐसा व्यक्ति जिसको आप ये माने कि वो बहुत ही ज़्यादा डिसरेस्पेक्ट करता है, वो कोई रेस्पेक्ट शो ही नहीं करता है दूसरे व्यक्तियों के लिए, तो उसको लेकर एक हम वर्ड यूज़ करते हैं, वो होता है आपका इम्प्यूडेंट। इम्प्यूडेंट यानी कि when you are not showing due respect for another person, मतलब आप क्या हैं, शेमलेसली रूड हैं। तो करेक्ट ऑप्शन आपका यहाँ पर सेकंड होगा। उसके बाद देखिए आपको एक वर्ड दिया गया है यहाँ पर इम्बेसाइल। इम्बेसाइल का अर्थ होता है किसी स्टूपिड पर्सन की अगर आप बात करें, कोई मूर्ख व्यक्ति। तो अगर आप किसी इम्बेसाइल पर्सन की बात कर रहे हैं, यानी कि आप कह रहे हैं कि वो व्यक्ति क्या है, मूर्ख है। उसके बाद आपको यहाँ पर एक वर्ड दिया गया है क्या, इनफॉलेबल। इनफॉलेबल होता है कि एक ऐसा व्यक्ति जो कि कभी गलती ही ना करे, कभी वो गलत ही ना कर पाए। तो कभी ना गलती करने वाले व्यक्ति के लिए जो आप One word यूज़ करेंगे वो क्या करेंगे, इनफॉलेबल करेंगे। उसके बाद इनविंसिबल, लास्ट पार्ट में भी मैंने आपसे इस वाले One word का डिस्कशन किया था, यानी कि अगर आप अगर किसी ऐसे व्यक्ति की बात करें who is too powerful to be defeated या फिर ओवरकम, तो उसको हम अजेय बोल देते हैं कि वो व्यक्ति क्या है, अजेय है, उस पर आप जय नहीं पा सकते, यानी कि वो क्या है, इनविंसिबल है। नेक्स्ट है a legal agreement that allows someone to use a building और land for a period of time usually in return for rent. तो देखिए स्टेटमेंट लिख तो इन्होंने बहुत दिया, बड़ा दिया है, लेकिन कुल मिलाकर जो कहने की कोशिश करी जा रही है वो करी जा रही है कि किसी से किराए पर कोई मकान उठाना, ठीक है। अब आप सभी ने देखा होगा इसे हम लीज़ बोलते हैं। लीज़ यानी कि एक लीगल एग्रीमेंट होता है जो कि अलाउ करता है कि आप उस बिल्डिंग के पीस को या फिर बिल्डिंग के एरिया को या फिर इक्विपमेंट को आप किसी प्रॉपर पीरियड टाइम के लिए क्या कर सकते हैं, लैंड पर कर सकते हैं, मतलब उसको किराए पर उठा सकते हैं, जिसको आपको रिटर्न में रेंट देना पड़ेगा, तो इसको हम लीज़ बोलते हैं।
उसके बाद देखिए एक वर्ड दिया गया है आपको यहाँ पर अश्योरेंस। अश्योरेंस का अर्थ सभी को पता होगा, गारंटी देना किसी को, प्रॉमिस करना, किसी के ऊपर विश्वास जताना या दृढ़ प्रमाण देना, इसको हम अश्योरेंस बोलते हैं। अगला है आपके सामने डील। डील यानी कि किसी से समझौता करना, सौदा करना। बॉन्ड क्या होता है? बॉन्ड होता है आपका ऋण पत्र यानी कि प्रतिज्ञा पत्र, एक लीगल एग्रीमेंट जिस पर हम बैंक से जाकर मनी बाई करते हैं, ठीक है, मनी लेते हैं ताकि हम कोई घर खरीद सकें, वो आपका बॉन्ड हो जाता है। नेक्स्ट है rules governing socially acceptable behaviour. तो देखिए अगर मैं आपसे कहूँ कि कुछ ऐसे नियम जहाँ पर आप ये कह सकें कि जो आपका बिहेवियर है यानी कि बर्ताव है वो सोशली एक्सेप्टेबल है, मतलब ठीक है। तो देखिए एक वर्ड आपको यहाँ पर दिया गया है एटिकेट। इसकी स्पेलिंग भी देख लेंगे, स्पेलिंग आपसे जनरली पूछ ली जाती है। तो अगर मैं आपसे कहूँ कि आप अपने एटिकेट्स में रहिए तो मतलब मैं कुल मिलाकर आपसे ये कहने की कोशिश कर रहा हूँ कि आप अपने सही बर्ताव में रहिए जो कि सभी लोगों को नॉर्मली पसंद आता है, ठीक है। तो ये यहाँ पर करेक्ट जो वर्ड हो जाएगा वो हो जाएगा एटिकेट्स। नेक्स्ट है story told to illustrate illustrate a moral और स्पिरिचुअल ट्रुथ। तो देखिए अगर मैं आपसे ये कहूँ कि आप कोई नीति से रिलेटेड कोई स्टोरी सुना दें, यानी कि कोई मोरल स्टोरी सुना दें, तो उसको लेकर आप जो one word यूज़ करेंगे वो आपका हो जाएगा पैरेबल, ठीक है। पैरेबल यानी कि एक ऐसी स्टोरी या फिर एक ऐसी नीति कथा जिससे आप कोई मोरली चीज़ सीख पाएँ। उसके बाद देखिए यहाँ पर आपको एक वर्ड दिया गया है न्यूबाइल। न्यूबाइल होता है कि कोई ऐसा व्यक्ति जो कि सेक्सुअली अट्रैक्टिव होता है, मेच्योर होता है, यानी कि आप उसे विवाह योग्य मान सकते हैं, तो उसको लेकर जो one word यूज़ किया जाता है वो किया जाता है न्यूबाइल। उसके बाद देखिए एलिजी आपको यहाँ पर दिया गया है। पिछली वीडियो में भी हमने एलिजी के बारे में डिस्कस किया था, जिसको हम शोक गीत बोलते हैं, यानी कि किसी के फ्यूनरल पे गाया जाने वाला कोई गीत, इसको हम बोलते हैं एलिजी। नेक्स्ट है ओड। इसके बारे में भी मैंने आपसे बात की थी, जहाँ पर एक पोएम के अंदर मैंने बात करी थी कि आप अगर किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट को कहीं पर यूज़ कर रहे हैं किसी लिरिक पोएम के अंदर, तो उसको आप ओड बोलते हैं। नेक्स्ट है lasting for a very short time. तो अगर कोई चीज़ बहुत ही छोटे टाइम के लिए होती है, यानी कि क्षणिक होती है, तो इसको लेकर जो आप one word यूज़ करते हैं ना, वो करते हैं एफिमेरल। एफिमेरल यानी कि समथिंग which is lasting और which is being used for only a short period of time, तो उसको आप बोलेंगे क्षणिक। क्षणिक यानी कि एफिमेरल। उसके बाद देखिए यहाँ पर आपको एक वर्ड दिया गया है मेट्रोनॉमिक। मेट्रोनॉमिक का अर्थ होता है जो चीज़ लगातार होते रहती है, यानी कि something which is happening regularly, तो इसको आप बोल देंगे मेट्रोनॉमिक, मेट्रोनॉमिक, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर एक वर्ड दिया गया है फ्राइएबल। फ्राइएबल क्या होता है? जो चीज़ बहुत ही ज़्यादा छोटे छोटे टुकड़ों में टूट जाए, यानी कि something which is which can be easily broken up into small pieces, तो सरलता से चूर चूर होने वाली चीज़ को हम फ्राइएबल बोल देते हैं। उसके बाद एक वर्ड यहाँ पर आपको दिया गया है अटर्नल।
अटर्नल आप बोल दीजिए कि कोई चीज़ जिसका कोई अंत ना हो, something which is existing forever, something which is continuing forever. तो अगर मैं आपसे बोलूँ कि कोई चीज़ अनंत है, अनादि है, उसको लेकर आप वर्ड यूज़ कर सकते हैं अटर्नल। नेक्स्ट है submission to all that happens as inevitable. तो अगर मैं यहाँ पर आपसे कहूँ कि आप अपने you know भाग्य की तरफ जाएं, यानी कि आप ये मान लें कि जो होगा, जो होने वाला है आपकी लाइफ पे, आप उसको टाल नहीं सकते, तो एक तरीके से आप यही बोल रहे हैं कि आप का जो भाग्य आपके लिए तय करेगा आप उसको मानेंगे। तो देखिए, भाग्य से रिलेटेड अगर आप रिलेट बात करते हैं तो उसको लेकर जो one word यूज़ होता है वो होता है फिटैलिज्म, यानी कि भाग्यवाद। The belief that events are decided by fate and that you can not control them. तो अगर आप ये सोचते हैं कि जो भी चीज़ आपके सामने आने वाली है आप उसे चेंज नहीं कर सकते, तो मतलब आप अपने भाग्य की बात कर रहे हैं, आप एक भाग्यवादी व्यक्ति हैं, तो इस चीज़ को लेकर आप one word यूज़ कर सकते हैं यहाँ पर फिटैलिज्म। नेक्स्ट है आपको यहाँ पर एक वर्ड दिया गया पैसिमिज्म। पैसिमिज्म कहीं ना कहीं आपकी एक ऐसी स्टेटस को बताता है जहाँ पर आप हर चीज़ को निराशावादी होकर देखते हैं, यानी कि a feeling that bad thing will happen and that something will not be successful. तो अगर आप बार बार सिर्फ यही बोले जा रहे हैं कि ये मेरे लिए बुरा हो जाएगा, मेरा बुरा हो जाएगा, मेरा बुरा हो जाएगा, मेरे लिए गलत होगा, मैं अनसक्सेसफुल रहूँगा, तो कहीं ना कहीं आप एक फिर निराशावादी व्यक्ति हैं, यानी कि आप एक पैसिमिस्ट व्यक्ति हैं। और ऐसी करने की या सोचने की जो चीज़ है उसको आप बोलेंगे पैसिमिज्म। नेक्स्ट है आपको यहाँ पर दिया गया प्रैग्मेटिज्म। प्रैग्मेटिज्म का अर्थ होता है आपकी व्यवहारिकता, यानी कि when you are thinking about solving problems in a particular and sensible way rather than by having fixed ideas and theories. मतलब आप व्यवहार करके उस चीज़ को करना चाहते हैं, आप हवा में कोई चीज़ बातें नहीं करना चाहते हैं, आप चीज़ों को प्रैक्टिकली और सेंसिबल तरीके से सॉल्व करना चाहते हैं। जब आप ऐसी सोच रखते हैं तो उसको लेकर आप जो one word यूज़ करते हैं वो करते हैं प्रैग्मेटिज्म। उसके बाद एक वर्ड आपको यहाँ पर दिया गया है सुपरस्टिशन। सुपरस्टिशन आपने बार बार अलग अलग जगहों पर सुना भी होगा। सुपरस्टिशन का अर्थ होता है आपका अंधविश्वास रखना अपनी लाइफ में। तो अगर आप अंधविश्वासी हैं, यानी कि that can not be explained by reason, और आप ऐसी चीज़ पर बिलीव करें तो उसको आप सुपरस्टिशन बोलेंगे। अगला है the first public performance of a musical और थियोरेटिकल वर्क और the first showing of a film. तो जैसे कि ये वीडियो है, ये वीडियो पहली बार आप देख रहे हैं और इस वीडियो का क्या हो रहा है, प्रीमियर हो रहा है। तो प्रीमियर का अर्थ क्या होता है, किसी का प्रदर्शन करना, पहला प्रदर्शन। या तो मैं किसी फिल्म का पहला प्रदर्शन कर दूं, किसी प्ले का, किसी वीडियो का, तो इसको लेकर जो आप one word यूज़ करते हैं वो करते हैं प्रीमियर। इसकी स्पेलिंग देख लेंगे, इसकी स्पेलिंग से रिलेटेड मिस स्पेल्ड वर्ड में आपसे चीज़ें पूछ ली जाती हैं। ओपनर, ओपनर क्या होता है, ये आपका प्रारंभिक बल्लेबाज मान लीजिए आप इसको, कि एक ऐसा व्यक्ति जो कि पहला इवेंट आके करता है किसी भी एक्शन का, ठीक है, या फिर किसी गेम का।
डेब्यूट, डेब्यूट भी आपका वही है कि पहला पब्लिक अपीयरेंस देना या परफॉर्म करना, लेकिन इसमें हम स्पोर्ट्स प्लेयर की जनरली बात करते हैं। प्रीव्यू, प्रीव्यू क्या होता है? प्रीव्यू में भी हम पहले प्रदर्शन की बात करते हैं या फिर एक ऐसे ओकेजन की बात करते हैं at which you can see a movie, a show, तो उसको हम प्रीव्यू बोलते हैं। नेक्स्ट है the policy of extended extending country's empire and influence. तो देखिए, अगर आप थोड़ा इस तरीके से देखते हैं कि आपको <clears throat> अपना जो एम्पायर है उसे फैलाना है, उसके इन्फ्लुएंस को पूरी कंट्री में फैलाना है, तो उसको लेकर जो आप one word यूज़ करते हैं ना, वो करते हैं इम्पेरियलिज्म, यानी कि फैलाव। A rule by an emperor, एक ऐसी पॉलिसी जहाँ पर आप अपनी कंट्री की पावर को और इन्फ्लुएंस को थ्रू कॉलोनाइजेशन, कॉलोनाइजेशन यानी कि अपने लोगों की अलग अलग कॉलोनीज बना के, मिलिट्री फोर्सेस के बर्ताव से या फिर और किसी कारण से और किसी तरीके से आप अगर अपने साम्राज्य पावर को फैलाते हैं तो उसको लेकर जो आप one word यूज़ करते हैं वो करते हैं इम्पेरियलिज्म, ठीक है। उसके बाद देखिए एक वर्ड आपको यहाँ पर दिया गया है डिबॉचरी। डिबॉचरी एकदम ईजी वर्ड है, इसको आप अय्याशी बोल सकते हैं, यानी कि एक्सेसिव इंडल्जेंस, या तो आप सेक्सुअली बहुत ज़्यादा इंडल्ज हो जाएं या अल्कोहल में आप इंडल्ज हो जाएं या फिर आप ड्रग्स में इंडल्ज हो जाएं, तो इसको लेकर जो आप one word यूज़ करेंगे वो करेंगे डिबॉचरी। उसके बाद वर्ड आपको यहाँ पर दिया गया है एक पार्चमेंट। पार्चमेंट होता है चमड़े का कागज़, यानी कि the skin of a sheep, a goat, जिसे आप इस तरीके से यूज़ करते हैं कि आप वहाँ पर कुछ लिख पाएँ, ठीक है। उसके बाद देखिए आपको एक वर्ड दिया गया है यहाँ पर क्या, डेनिग्रेशन। डेनिग्रेशन होता है एक ऐसा एक्शन जहाँ पर आप अनफेयरली किसी को क्रिटिसाइज़ करते हैं, यानी कि आप उसको डीगेनरेट कर रहे हैं, यानी कि आप कहीं ना कहीं उसकी छवि को बेकार कर रहे हैं, तो इसको आप डेनिग्रेशन बोल देंगे। नेक्स्ट है the act of speaking irreverently about sacred things. तो इरेवलेंटली अगर आप किसी चीज़ को सैक्रेड यानी कि किसी ऐसी चीज़ के बारे में बोल रहे हैं जो कि निंदा योग्य है, तो ईश्वर या फिर पवित्र चीज़ों की निंदा करने के लिए जो आप one word यूज़ करते हैं वो करते हैं ब्लास्फेमी। ब्लास्फेमी यानी कि ईश्वर की निंदा, या फिर सैक्रेड जो चीज़ें हैं या फिर सैक्रिलीजियसली जो चीज़ें होती हैं उनको आप निंदा करें, उनके बारे में आप इधर उधर की बातें करें, मतलब गलत बातें करें, तो इसको आप ब्लास्फेमी बोलेंगे। अथीस्ट का अर्थ क्या होता है? अथीस्ट का अर्थ आपको पता है, ये आपका नास्तिक हो जाएगा। उसके बाद देखिए एक वर्ड आपको यहाँ पर दिया गया है डिफेक्शन। डिफेक्शन का अर्थ होता है किसी चीज़ का त्याग करना। तो अगर आप त्याग कर रहे हैं यानी कि आप डेजर्ट कर रहे हैं किसी चीज़ को, अपनी कंट्री को, ताकि आप किसी चीज़ को अपोज करना कोशिश कर रहे हैं किसी चीज़ को, तो वहाँ पर आप जो one word यूज़ करेंगे वो करेंगे डिफेक्शन।
अगला है आपके सामने ग्रेजुअली एडवांस्ड, यानी कि अगर कोई चीज़ अपने आप में विकसित हो चुकी हो, ग्रेजुअली विकसित आपने देख लिया हो, तो उसको लेकर आप क्या वर्ड यूज़ करते हैं, इवॉल्व यूज़ करते हैं। उसके बाद एक वर्ड आपको यहाँ पर दिया गया है इवोल्यूटेड, ये आपका एक ज्योमेट्रिक कर्व होता है। इवेडेड, इवेडेड के बारे में आपने सुना होगा, पकड़ में न आने वाले व्यक्ति को आप बोलते हैं कि भाई वो इवेड कर गया, यानी कि एस्केपिंग फ्रॉम समबडी या समथिंग। एडवांटेज्ड, ये आपके क्या होता है, सौभाग्यशाली होता है। नेक्स्ट है the study of growing garden plants. तो देखिए अगर आप बागवानी की बात करते हैं तो उसको लेकर आप यहाँ पर यूज़ करते हैं हॉर्टिकल्चर, यानी कि the cultivation of plants in the garden, तो उसको आप क्या बोलेंगे, आप बोलेंगे उसको हॉर्टिकल्चर। नर्सरी क्या होता है, नर्सरी पेड़ पौधों को मतलब बड़ा करने का या उनको रोपने का एक स्थान होता है, उसको आप नर्सरी बोलते हैं। ऑर्चार्ड क्या होता है, ये एक पीस ऑफ लैंड होता है जहाँ पर फ्रूट के जो पेड़ होते हैं उनको उगाया जाता है। उसके बाद देखिए यहाँ पर एक वर्ड दिया गया है नॉमेनक्लेचर। ये होता है आपका किसी सिस्टम, एक ऐसा सिस्टम जहाँ पर साइंस की किसी चीज़ को हम नेम करते हैं, उसका नाम रखते हैं, तो उसको हम बोलते हैं नॉमेनक्लेचर। नेक्स्ट है आपका साइंटिफिक स्टडी ऑफ अर्थक्वेक्स। तो देखिए अर्थक्वेक की स्टडी को लेकर एक साइंस होती है, उस साइंस के ब्रांच का जो नाम हम यूज़ करते हैं ना वो आपका होता है सिज्मोलॉजी। सिज्मोलॉजी यानी कि यानी कि ब्रांच ऑफ जियोलॉजी जो कि स्टडी करती है अर्थक्वेक्स के बारे में, यानी कि इसे हम हिंदी में भूकंप विज्ञान भी बोल सकते हैं। उसके बाद एस्ट्रोलॉजी आपको दिया गया है, ये आपका ज्योतिष शास्त्र होता है। जियोग्राफी आपका भूगोल शास्त्र होता है और एंथ्रोपोलॉजी आपका मानव विज्ञान होता है। अगला है reasoning method involving two statements from which a conclusion is reached. <clears throat> तो देखिए आपने भी पढ़ा होगा, आपका सिलोजिज्म आता है आपके एग्जाम में, जहाँ पर स्टेटमेंट दिए जाते हैं और एक कंक्लूजन आपसे पूछा जाता है कि भाई बताइए कि कौन सा कंक्लूजन यहाँ पर निकलेगा। तो इसको हिंदी में हम बोलते हैं न्याय वाक्य। तो ये आपका सेकेंड ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होगा। तो दिस वाज द वीडियो जहाँ पर मैंने एक और पार्ट आपके साथ one word का डिस्कस किया। वीडियो अगर पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी बजा दें, नोटिफिकेशन पाएँ। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, अपना ख्याल रखिए, take care, bye bye, thank you.